22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अयोध्या में बने भव्य और दिव्य राम मंदिर में भगवान रामलला की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा करेंगे। इसी बीच भगवान राम के भव्य और दिव्य मंदिर में इस अनुष्ठान के लिए काशी अपनी मुख्य भूमिका निभा रहा है। जहां एक ओर प्राण प्रतिष्ठा के मुहूर्त का समय काशी के ज्योतिषाचार्य गणेश्वर शास्त्री ने निकाला है, वहीं दूसरी तरफ श्री रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के समय अनुष्ठान करने वाले ब्राह्मण और आचार्य भी काशी के ही हैं। इतना ही नहीं, यज्ञ व अनुष्ठान के लिए पूजन सामग्री भी काशी के ही हस्तशिल्पियों द्वारा तैयार की गई है। इसी कड़ी में अयोध्या में होने वाले इस ऐतिहासिक पल में काशी के योगदानों की एक अन्य कड़ी जुड़ गई है। दरअसल जब श्री राम को गर्भगृह में विराजमान किया जाएगा तो उसके बाद प्रभु श्री राम का अभिषेक सहस्त्र कलश से किया जाएगा। ये सहस्त्र पात्र काशी के कारीगरों द्वारा ही तैयार किया जा रहा है। इसके साथ ही इस दौरान मौजूद 121 ब्राह्मण जिन पात्रों व श्रृंगी में जल लेकर भगवान श्री राम का आचमन करेंगे, वह सब बनारस की तंग गलियों में ही बनकर तैयार किया जा रहा है। इसके लिए बनारस के एक कसेरा परिवार को 20 दिसंबर को ऑर्डर दिया गया था और अब ये लोग पूरे जी जान से अपनी टीम के साथ इस कार्य में लगे हुए हैं। बताते चले कि वाराणसी के काशीपुरा निवासी लालू कसेरा अपने परिवार की पांचवी पीढ़ी है, जो तमाम धातुओं से मंदिर में इस्तेमाल होने वाले बर्तनों के साथ-साथ मंदिर के गर्भगृह में लगने वाले धातुओं के पत्तल पर अपनी शिल्पकारी का हुनर दिखाते हैं और उसे भव्य रूप देते हैं। ऐसे में अब इन्हें ऐतिहासिक आयोजन का गवाह बनने का मौका मिला है, तो भला वह पीछे क्यों हटे। लालू कसेरा ने बताया कि बीते 20 दिसंबर को उन्हें ऑर्डर मिला कि अयोध्या में उन्हें राम जन्मभूमि पर रामलला के मंदिर में अनुष्ठान के लिए 125 कमंडल आचमनी पात्र और एक कटोरे जैसा पात्र बनाना है। इसके साथ ही एक अभिषेक कलश भी बनाकर तैयार करनी है, जिसे सहस्त्र कलश कहते हैं। इस कलश में 1008 छिद्र होते हैं। इसी सहस्त्र कलश से प्राण प्रतिष्ठा के बाद श्री राम का अभिषेक किया जाएगा। इस ऑर्डर के बाद यह कसेरा परिवार चौबीसों घंटे की कड़ी मेहनत कर तैयारियों में जुट चुका है। जर्मन सिल्वर से बने पात्र कुछ तो तैयार किए जा चुके हैं, तो कुछ पर काम अभी बाकी है। इसे तैयार करके आगामी 10 जनवरी को अयोध्या में भेज दिया जाएगा। बहरहाल काशी का यह कसेरा परिवार रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के इस महाउत्सव में शामिल होकर अपने को गौरवान्वित महसूस कर रहा है।
ये ऑर्डर आया हमको पच्चीस तारीख तक, पिछले महीने, पच्चीस दिसंबर।
हम्म हम्म हम्म।
और ये अभिषेक का कलश है, ये ठाकुर जी के स्नान के लिए है, रामलला जी इसी से अभिषेक करेंगे रामलला जी का। और इसमें एक हज़ार आठ छेदा है, जिससे कि अभिषेक में बोलने में ब्राह्मण को सुविधा होती है।
अच्छा।
और इसी से अभिषेक होगा रामलला जी का। ये वाइट मेटल जीएस का है, सिल्वर, वाइट मेटल सिल्वर है, जर्मन सिल्वर बोलते हैं इसको। और ये लागत इसकी छः हज़ार रुपये पड़ेगी।
ये क्या गर्भगृह में लगाया जाएगा रामलला के?
नहीं, वो तो स्नान के जहाँ पे व्यवस्था होगी वो तो अभी हमें नहीं मालूम है।
हाँ।
जहाँ ठाकुर जी को स्नान कराया जाएगा अभिषेक वहीं पे लगेगा ये।
मतलब कई नदियों के जल को इसमें भर के क्या होगा?
हाँ हाँ। अभिषेक होगा।